इस Mahashivratri अगर आप फलहारी बनाने के लिए सोच रहे हो तो इसके लिए साबूदाना बेस्ट है। आप इससे काफ़ी डिशेस बना सकते हो। और आज मैं आपके लिए लाई हूँ साबूदाना की सबसे आसान रेसिपी sabudana khichdi, जिसे आप फटाफट तैयार कर सकते हो। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पर 1 कप साबूदाना, जो मैंने पहले ही भिगो कर रख दिया था। अब ये अच्छे से फूल भी चुके हैं और अच्छे से मैश भी हो रहे हैं। मैंने लिया है यहाँ पर 2 आलू, जिसको मैंने उबाल के काट लिया है। तो चलिए अब शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं डाल रही हूँ इसमें 1 चम्मच घी। आप चाहे तो ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ जीरा। जैसे ही जीरा चटकने लगे उसके बाद इसमें डालेंगे हम कड़ी पत्ता। अगर आप व्रत में कड़ी पत्ता का यूज़ नहीं करते तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें डालेंगे 2 chopped green chillies. उसके बाद जो हमने आलू उबाले थे उसको हम डाल के अच्छे से सौटे कर देंगे। अब बारी है इसमें मूंगफली डालने की। मैं यहाँ पर कच्ची मूंगफली यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो इसे मूंगफली को रोस्ट करके ब्लेंडर में दरदरा पीस के भी इसे डाल सकते हैं। इससे भी खिचड़ी में बहुत ही अच्छा क्रंच आता है। अब मैं डाल रही हूँ इसमें साबूदाना। तो मैंने यहाँ पर सारा साबूदाना डाल दिया है। इसे डालने के बाद इसे 3 से 4 मिनट तक अच्छे से पकाऊंगी। याद रहे आपको इसे ऐसे ही चलाते रहना है जिससे कि ये नीचे चिपके ना, और आपको इसे तब तक चलाना है जब तक ये ट्रांसपेरेंट नहीं हो जाता। तो इसकी यही खासियत होती है कि आपको पता चल जाएगा कि ये ट्रांसपेरेंट हो गया, इसका मतलब ये बन के रेडी हो गया है। अब इसमें मैंने डाल दिया यहाँ पर sendha namak. लास्ट में इसे आप हरे धनिया पत्ते से गार्निश करें। आप चाहे तो इसमें थोड़ा नींबू का रस भी डाल सकते हैं। अगर आप व्रत में नींबू नहीं यूज़ करते तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। बाकी हमारा ये sabudana khichdi बन के रेडी है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। आने वाले Mahashivratri में आप ये रेसिपी ट्राई करके देख सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी है। और मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thanks for watching. Like, share and subscribe.